दोस्तों 2019 की एक animated movie जिसका नाम है Dog Gone Trouble, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग मूवी है, इसलिए हम इस मूवी का आज एक्सप्लेनेशन करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के हम वीडियो शुरू करेंगे। कहानी की शुरुआत में एक डॉग का सीन दिखाया जाता है जिसका नाम ट्रबल होता है। वो एक अमीर परिवार के यहाँ रहता है जिसकी लाइफ बहुत ही मस्त होती है, यानी कि उसके स्विमिंग पूल में नहाना, यानी कि उसे हर चीज़ में एक नया नया खाना मिलना, यानी कि और साथ ही उसे डिनर में पिज्ज़ा मिला, यानी कि उसकी लाइफ एक तरह से कहा जाए तो बहुत ही बहुत रॉयल होती है। बट अनफॉर्चुनेटली एक दिन उसकी मालकिन मर जाती है, जिसके बाद वहाँ पर उसकी मालकिन के दो मेंबर आते हैं जिसका नाम होता है स्नोब और रोजी। स्नोब और रोजी बहुत ही लालची होते हैं। जब वे दोनों घर के अंदर जाते हैं तब ट्रबल उनके पास दौड़ते हुए आता है, लेकिन रोजी को डॉगी पसंद नहीं होता है, इसलिए वह ट्रबल को वहां से बाहर निकाल देती है। जिसके बाद ट्रबल सोचने लगता है कि इसकी लाइफ इन दिनों तक बहुत ही इंटरेस्टिंग थी, लेकिन अचानक से ऐसा क्या हुआ कि उसका लाइफ बदल चुका है। जिसके बाद वह देखता है कि उसके सारे खिलौने एक ट्रक के अंदर रखे जा रहे होते हैं, जिसके बाद ट्रबल दौड़ते हुए उस ट्रक के अंदर जाता है, जहाँ पे उसका खिलौना तो ठीक होता है, बट अचानक से ट्रक का दरवाज़ा बंद हो जाता है। जिसके बाद वह ट्रक चलते हुए पहाड़ियों के बीच में चला जाता है। जब ट्रक चल रहा होता है तब ट्रबल इधर उधर होने लगता है, जिसके कारण उसके शरीर में काफ़ी गंदगी लग जाती है। लेकिन आज तक तो ट्रबल कभी गंदा हुआ नहीं था, लेकिन आज वह गंदा हो चुका है। जिसके बाद वह गलती से ट्रक से नीचे गिर जाता है और वह जाकर डायरेक्ट पहाड़ियों के बीच में गिर जाता है। पहाड़ियों में गिरने के बाद वह एक पेड़ पे गिरता है जो कि कुछ गिलहरियों का घर होता है। जिसके बाद वहाँ पे जमा किए हुए गिलहरी का जितना भी खाना होता है वह सभी ट्रबल के कारण नीचे गिर जाता है। जिसके बाद वह गिलहरी उनसे गुस्सा हो जाती है। उसके बाद वह गिलहरी ट्रबल के ऊपर हमला करती है और उसके बाद जो बेल्ट होता है वह उसे गले से निकाल के खुद पहन लेती है। उसके बाद वे सभी गिलहरी ट्रबल के ऊपर हमला करने लगती है, जिसके बाद ट्रबल वहां से भाग जाता है। उसके बाद हमें सीन दिखाया जाता है हवेली का, जहाँ पे स्नूप और रोजी एक जगह बैठे होते हैं और वहाँ के जज उसे बता रहे होते हैं कि मालकिन के पास एक डॉगी है और जो भी उस डॉगी का ख्याल रखेगा यानी उसे अपने पास रखेगा उसे उनका सारा ज़मीन जायदाद मिलेगा। जिसके बाद रोजी घबरा जाती है और वह कहने लगती है कि हाँ वो डॉगी का ख्याल रखेंगे, लेकिन लेकिन रोजी की एक गलती के कारण ही डॉगी वहाँ से जा चुका होता है। जिसके बाद स्नूप और रोजी काफ़ी परेशान होते हैं। स्नूप डॉगी को खोजने के लिए वह एक आदमी से मिलने जाता है जिसका नाम होता है थर्मन। थर्मन एक शिकारी होता है जो कि बड़े बड़े जानवरों को पकड़ता है, लेकिन वह डॉगी का नाम सुनने के बाद मना कर देता है। जिस पे रोजी कहती है कि उसे मुंह मांगा इनाम मिलेगा। जिसके बाद वह थर्मन राजी हो जाता है और वह कहता है कि वह डॉगी को मार के जरूर लेके आएगा। जिस पर स्नोप कहता है कि डॉगी को जिंदा पकड़ना है और उसे कोई खरोच भी नहीं होना चाहिए। और उसके बाद थर्मन वहाँ से चला जाता है। उसके बाद ट्रबल भागते हुए शहर में जाता है और वहाँ पे शहर में जाते ही उसे भूख लग जाती है। जिसके बाद उसे कुछ खाना गिरा हुआ मिलता है जिसके और उसे वो खाने लगता है। तभी वह देखता है कि वह खाना रेती का होता है, जो कि एक डॉगी होता है, इसलिए वह खाना खाना बंद कर देता है। हाँ, जिसके बाद वहाँ पे एक आदमी चलाता है, जिसके बाद रेडी वहाँ से भागने लगता है। उसके बाद ट्रबल उसके पीछे भागते भागते रेडी के घर तक पहुँचता है। उसके बाद रेडी भागते हुए जंगलों में पहुँचती है, जहाँ पे वह पत्थरों के बीच में सोती थी। और यह सब देखने के बाद ट्रबल काफ़ी परेशान हो जाता है, जिसके बाद रेडी उससे उसे घर का पता पूछती है और वह उससे उसकी जानकारी निकालने की कोशिश करती है, जिस पर ट्रबल कहता है कि वह एक हवेली में रहता था, लेकिन उसे उसका पता नहीं पता है, इसलिए वह वहाँ पे नहीं जा सकता। उसके बाद वे दोनों रात में वहीं सोते हैं। अगले दिन रेडी ट्रबल को एक डॉग पार्क में लेके जाती है, जहाँ पे बहुत सारे डॉग होते हैं और वह कहते हैं कि उन सबसे उनका पता पूछने के लिए शायद वे सभी डॉग ट्रबल को उसका घर खोजने में मदद कर सकते हैं। जब ट्रबल डॉग पार्क में उन डॉग से मिलने जाता है तब वह डॉग ट्रबल को देख काफ़ी हैरान होते हैं, क्योंकि उसकी काफ़ी सुंदरता अच्छी होती है और उसकी परफ्यूम भी मारी होती है, इसलिए सभी डॉग उससे जलने लगते हैं। जब ट्रबल उन डॉग्स को कहता है कि वह एक बहुत अमीर परिवार से है, जिनकी मालकिन बहुत अमीर है, लेकिन वे सभी डॉग उसके बातों पर विश्वास नहीं करते हैं, क्योंकि ट्रबल के पास कोई पत्ता नहीं होता है, यानी कि उसे गले में कोई बेल्ट नहीं होने के कारण वे सभी डॉगी उस पर विश्वास नहीं करते हैं। तभी वे सभी डॉगी सोचने लगते हैं कि अगर ये अमीर है और इसे कोई घर नहीं मिल रहा है तो इसे कुछ दिनों के लिए अपने साथ रखना पड़ेगा, जिस पर उसे अपने खाना भी शेयर करना पड़ सकता है। उस उसके बाद उनमें से एक डॉग कहता है कि तुम्हारे पास अभी कोई घर नहीं है, इसलिए तुम्हें अभी कोई नया मालकिन को खोजना चाहिए जिसके साथ तुम रह सकते हो और तुम्हें उन्हीं के साथ रहना चाहिए। इसके बाद ट्रबल सोचने लगता है कि वह एक नया मालकिन किस प्रकार से खोजे। उसके बाद उनमें से एक डॉग ट्रबल को रोड के बीचों बीच जाके खड़ा कर देता है। कहता है कि शायद इनमें से कोई आदमी तुम पे रहम करके गाड़ी रोके और तुम्हें अपने साथ ले जाए। बाद ट्रबल काफ़ी परेशान हो जाता है क्योंकि वह रोड के बीचों बीच खड़ा है और काफ़ी गाड़ी वहाँ से गुजर रही है। अगर जरा से भी गलती होगी तो ट्रबल पूरी तरह से कार के नीचे आ सकता है। तभी वहाँ पर अचानक से एक लड़की जिसका नाम जोई बेला होता है वो वहाँ पे स्कूटी से आती है और वह अचानक से स्कूटी रोक देती है, जिसके बाद ट्रबल तो मरते मरते बचता ही है, लेकिन ट्रबल का प्यारा सा चेहरा देखने के बाद रोजी सोचती है कि यह डॉगी काफ़ी क्विट है और उसे अपने साथ ले जाती है। इधर थर्मन ट्रबल की खोज में शहर तक पहुंच जाता है और वह अपने एक फ्रेंड से मिलता है, जहां पे वह उसका पोस्टर दिखा के कहता है कि यह डॉग तुम्हें शहर में कहीं भी दिखे तो तुम मुझे कॉल जरूर करना। उसके बाद जोएबेल ट्रबल को लेके अपने घर पे जाती है और उसे एक जगह पे रख देती है, जिसके बाद ट्रबल वहाँ पे आए और उसका वो गरीब घर देख के उसे काफ़ी सोचने लगता है कि यह घर काफ़ी छोटा है जिसमें वह रह सके, लेकिन वह इधर उधर रुकने लगता है, जिसके बाद जोएबेल उसे रूम में से बाहर निकाल देती है और उसे कुछ खाना देके बाहर दरवाज़ा के बाहर खड़ा कर देती है। तभी वहाँ पे रेडी चला आता है और उसे समझाता है कि इंसान इसी प्रकार के होते हैं, वो डॉग को हमेशा घर से बाहर रखते हैं, जिसके बाद ट्रबल काफ़ी सोच में पड़ जाता है। तभी जोएबेल को काफ़ी बुरा लगता है क्योंकि उसने ट्रबल को घर से बाहर रख दिया था, इसलिए वापस जाके ट्रबल को घर में लेके आती है।
जिसके बाद वह ट्रबल को कहती है कि उसका सपना एक सिंगर बनने का है। उसके माता पिता ने उसे डॉक्टर बनने के लिए कहा था, लेकिन उसे सिंगर बनना था, इसलिए उसने डॉक्टरी की पढ़ाई नहीं की। जिसके बाद जोएबेल गिटार लेके एक बहुत अच्छा गाना गाने लगती है और और यहाँ पे म्यूजिक चालू हो जाता है और यहाँ पे दोनों काफ़ी मौज मस्ती करते हैं घर के अंदर। उसके बाद जोएबेल अपना डॉग के साथ फोटो खींचती है और वह उसे इंटरनेट पे अपलोड कर देती है और उसके बाद वह बिस्तर पे जाके सो जाती है। इधर थर्मन ट्रबल को खोजते हुए जंगलों में चला जाता है, जहाँ पे रेड्डी के साथ ट्रबल सोया था वहाँ तक पहुँच जाता है और और उसके बाद वह ट्रबल काफ़ी वहाँ पे उसे खुशबू मिलती है, जिसके बाद वह फिर से उसका खुशबू का पीछा करते हुए वह शहर तक जाने लगता है। अगले दिन जोएबेल ट्रबल को लेके उसी डॉग पार्क में जाती है, जहाँ पे कुछ डॉगी ने ट्रबल को मालकिन तक पहुँचने का रास्ता बताया था। वहाँ पे ट्रबल के पहुँचने के बाद वे सभी डॉग उससे काफ़ी देर तक बातें करते हैं और उसके बाद वहाँ पे वो सभी पांचों गिलहरी चली आती है, जिसका सारा खाना ट्रबल ने गलती से गिरा दिया था। उसके बाद वो उसके ऊपर हमला करने लगती है, लेकिन तभी वहाँ पे थर्मन भी चला आता है और वह तभी वहाँ पे थर्मन पहुँच जाता है और वह उन पांचों गिलहरी के बॉस को ट्रबल समझ के पकड़ के ले जाता है, क्योंकि उनमें से उसका बॉस ने ट्रबल का बेल्ट जो है वो सब खुद पहन के रखी हुई थी। उसके बाद हमें सीन दिखाया जाता है कि थर्मन गिलहरी को किडनैप करके जब कोना में जाता है तो वह देखता है कि इसके पास तो सिर्फ एक गिलहरी है। जो बेल्ट ट्रबल ने पहना हुआ था वह बेल्ट इस गिलहरी ने पहना हुआ था। जिसके बाद वह गिलहरी से बातें करने लगता है और वह गिलहरी से पूछता है कि ट्रबल कहाँ पे है। जिसके बाद वह गिलहरी इशारों में ट्रबल को कहती है कि उसके पास खाना नहीं है, इसलिए अगर तुम उसे खाना दो तो वह तुम्हें उसका पता बता सकती है। जिसके बाद जिसके बाद थर्मन उसे बहुत सारा रिश्वत में खाना देता है और वह पांचों गिलहरी यह देख के काफ़ी खुश हो जाती है। उसके बाद वे पांचों गिलहरी जोई बेला के घर पे पहुंचती है, जहां वहाँ पे वो सबसे पहले छुप के तो घर के अंदर घुसती है और वहाँ पे वह ट्रबल के ऊपर हमला कर देती है। जिसके बाद हमला करने के बाद वहाँ पे काफ़ी सारा हंगामा हो जाता है, सामान इधर उधर गिर जाता है। उसके बाद थर्मन वहाँ पे छुप जाता है, तभी वहाँ पे जोई बेला दरवाजा खोल के आती है और उसके बाद पांचों गिलहरी वहाँ से गायब हो जाते हैं। जब जोई बेला रूम के अंदर आती है तब उसे लगता है कि ट्रबल ने यह सभी हंगामा किया है, जिसके कारण यहाँ का सारा सामान गिरा हुआ है। तभी वहाँ पे उस घर का मालिक चला आता है, जो कि उसे डॉग से नफरत होता है, इसलिए वह जोई बेला को यहाँ पे रहने के लिए मना कर, नहीं तो डॉग को यहाँ से निकालने के लिए कहता है। जिसके जिसके बाद जोई बेला को ना चाहते हुए डॉग को वहाँ से निकालना पड़ता है। उसके बाद उस घर का मालिक डॉग को वो पकड़ के डॉग जेल में भेज देता है। तभी वहाँ पे थर्मन चला आता है, जो कि ट्रबल को वहाँ जेल में से निकाल के अपने साथ ले जाता है। इधर जोई बेला ट्रबल को याद करते हुए उदास होती है। उसके बाद वह ट्रबल से मिलने का फैसला करती है, जिसके बाद वह डॉग जेल में पहुंचती है। तब उसे पता चलता है कि ट्रबल यहाँ पे नहीं है। उसके बाद हमें सीन दिखाया जाता है कि एक बूढ़ी आदमी जेल के अंदर आती है, जहाँ पे रेड्डी के दिमाग में एक खतरनाक प्लान आता है और वह उस बूढ़ी औरत के ऊपर भौंकने लगता है। जिसके बाद वह बूढ़ी औरत घबराते हुए पीछे जब जाती है तब वहाँ पे एक बटन क्लिक कर देती है, जिसके बाद उस जेल का सारा दरवाज़ा खुल जाता है और वहाँ से सभी के सभी डॉगी भाग जाते हैं।
इधर थर्मन ट्रबल को लेकर हवेली में पहुंचता है, जहां पे वह स्नूप और रोजी को जब ट्रबल को सौंप देता है तब उसे पता चलता है कि स्नूप और रोजी के पास कुछ पैसे नहीं है, जिसके बाद वह उसे कुछ पैसे नहीं दे सकते हैं। जिसके बाद थर्मन उससे बदला लेने की फैसला करता है। उसके बाद वह उन पांचों गिलहरी के पास जाता है और वह उनसे बदला लेने के लिए कहता है। इधर जोई बेला ट्रबल को लेकर काफ़ी परेशान होती है। वह जगह जगह पर ट्रबल का पोस्टर चिपका रही होती है ताकि कोई लोग उसे बता दे कि ट्रबल कहाँ पे है। तभी वे सभी डॉगी जो डॉग पार्क में बैठे हुए थे वे फैसला करते हैं कि वह जोई बेला की मदद करेंगे क्योंकि ट्रबल काफ़ी अच्छा डॉग था। और उसके बाद वे सभी डॉग जोई बेला के पास जाते हैं और वह इशारा में कहते हैं कि वे ट्रबल को खोजने में उनकी मदद करेंगे क्योंकि उन्हें पता है कि ट्रबल कहाँ पे है। जिसके बाद जोई बेला को ये सब बातें समझ में चली आती है और वह उन सभी को स्कूटी पे रखती है और वह रेड्डी के पीछे पीछे जाने लगती है। जिसके बाद रेड्डी उसे एक हवेली में लेके जाता है जहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि स्नूप और रोजी जज के सामने बैठे हुए होते हैं और वह ट्रबल के बारे में कह रहे होते हैं कि ट्रबल का उन लोगों ने काफ़ी अच्छे से ख्याल रखा होता है, जिसके कारण उसकी मालकिन का सारा पैसा उन्हें ही मिलना चाहिए। तभी वहाँ पे जोई बेला पहुंच जाती है, जिसके बाद वह कहती है कि यह डॉगी उसी का है क्योंकि कुछ दिन पहले ट्रबल उसे रोड के बीचों बीच मिला था, इसलिए यह डॉगी उसी का हुआ, इसलिए वह डॉगी उनसे मांगने लगती है। जिस जिसके बाद थर्मन वहाँ पे हमला करवा देता है, जहाँ पे पांचों गिलहरी उन सभी से लड़ाई पीट करने लगती है क्योंकि उसे कुछ पैसा नहीं मिला हुआ होता है। उसके बाद वहाँ पे काफ़ी बड़ा हंगामा होता है। तभी वहाँ पे रेड्डी आ जाता है और रेड्डी उन पांचों गिलहरी के बॉस को पकड़ लेता है और उसे कहता है कि सभी को लेके यहाँ से निकल जाओ वरना हम सभी डॉग तुम पे हमला कर देंगे। इसके बाद वे पांचों गिलहरी वहां से चली जाती है और उसके बाद जज अपना कुर्सी संभालते हैं और वे कहते हैं कि ट्रबल जिसके पास भी जाएगा ये सभी जमीन जायदाद उसे ही मिलेगा और ट्रबल उन्हीं के पास रहेगा। और उसके बाद ट्रबल दौड़ते हुए जोई बेला के पास चला जाता है, जिसके बाद जोई बेला को वहाँ की सारी संपत्ति मिल जाती है और स्नूप और रोजी को कुछ नहीं मिलता। और उसके बाद हमें सीन दिखाया जाता है कि जॉग बेला डॉग पार्क में काफ़ी बड़ा सिंगिंग कर रही है, जहाँ पे सभी डॉग नाच रहे हैं और साथ में ट्रबल भी वहीं पे नाच रहा है और, और यह मूवी वहीं पे खत्म हो जाता है। तो दोस्तों इस मूवी की स्टोरी यहीं पे खत्म हो चुकी है और ऐसा ही हॉलीवुड मूवी और animated movie की एक्सप्लेनेशन जानने के लिए, देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए दोस्तों मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.